तो क्या हाल तो आज हम लोग जो एक्सरसाइज दो सेवन भी करेंगे वह चैप्टर सेवन आपका सेवन लाइंस एन एंगल पहला हमारा इन दे एट जोइनिंग फिगर एओ इस टेट लैंड और फैलो फैक्स निकालना है तो देखो फिगर है यहां पर यहां पर यहां पर क्य यह सब क्या है जो एंगल लेओ से और बीओ सी लीनियर पेर ओंगल से तो हमारा एंगल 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 बीओ सी इसी का वैलोईशन कितना है ठीक है 62 डिग्री हो गया प्लस एंगल बीओ सी एक्स नॉट माल लिया हम लोग ने एन 180 यहां पर लिख लिए है तो देखो आज जो लिए पेर ओंगल से इसलिए हमारा ओएसी का जो वैलू है वह 62 हो गया और बीओ सी हम लोगे निकालना था तो उसको हम लोग एक्स माल लिया कैल्कुलेशन करेंगे तो एक्स नॉट हमारा 180 डिग्री हो गया तो फिर हमारा नेक्स्ट है और देखो यहां पर जो 62 डिग्री ह यह आपका दिया हुआ है फिगर में कोश्चन में ही दिया हुआ है ठीक है इन दे जोइनिंग फिगर एओ इस टेट लाइन फांट फैलो एक्स एंड हैंड फाइंगल एंगल बनाया हुआ है देखो उपर में 55 डिग्री है फिर ए है बी है और नीचे में ओ है एक्स प्लस 20 यह थी एक्स माइनस सब्सक्राइब थोड़ा क्रिटिकल यह सम ध्यान से देखेंगे तो एंगल एओ बी जाए स्टेट लाइन हम लोग का यह बी स्टेट लाइन है एंगल सब्साइड ओफ एओ बी एंड पॉइंट ओन ओ इस वन एटी डिग्री तो टोटल हम जानते की वन सब्सक्राइब एंगल अगल बीज़ ब्लु एक्स प्लस 20 ृटी ठीक है एक्वास टॉ एक्वस्ट बीज़ डिग्री जब इसको सॉल्ब करेंगे तो एक्स बराबर हमारा ट्वेंटी डिग्री आएगा फिर हम लोग एक्स का वेलू बैठा करके हम लोग एंगल एओ सी नि एंगल COD एंगल BOD फिगर में देख सकते हैं हम लोग यहां A भी दिया हुआ है यहां O है उसके बाद A O B हमारा एक स्टेट लाइन है उसके बाद हम देख सकते हैं आपके C है और D है तो हमारा जो है 3x स्टेट लाइन देख सकते हैं उसके बाद 180 तो हम लोग करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे यहां पर एंगल A O C को डालेंगे तो 32 डिग्री प्लस 7 तो हमारा 103 डिग्री आ गया एंगल COD कितना हो जागा टू इंटू 32 डिग्री माइनस 9 टू 45 आ गया और एंगल BOD तो हमने पहले से जानते हैं 32 डिग्री होगा अब फिर एक देखेंगे यह थोड़ा क्रिटिकल है क्योंकि यहां पर आपका रेशियो वाला खेला होगा तो यहां पर देखो फिगर में क्या है यहां पर एक नॉट है यहां पर एक साथ में इंटू कर दीए ठीक है उसको उसको एक स्ट्रेक्ट के लिए निकाल लिए तो हम लोग देखेंगे एकस ओवाई इस इस्टेट लाइन यहां पर जो है आपका नहीं यहां पर यह चीज गलत दिखाये यहां पर एओ बी ही आपका एक स्टेट लाइन होगा ठीक है यह देखेंगे कि फाइब प्लस फोट एक्ट सिक्स एक टीग्री तो हम लोग जाब एक का वैलू निकालेंग तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे, A equals to 28 degree, 4, तो हम लोग जो माने X EG car to 5, Y EG car to 4, Z EG car to 6 है, तो एका value बठाके 60 degree, 48 degree, 72 degree, XYZ का हम लोग degree का value शन निगा लिए, next question हम लोग देखेंगे यहाँ पर, in the adjoining figure, what is the value of X will make AOB as a straight line, यहाँ पर देखो figure में, तो हमारा angle है 3X plus 20 degree, AOB जो हम लोग का straight line है, और हमारा जो COB है, वो है 4X minus 36 degree, तो angle BOC कितना हो जाएगा, देखो, angle BOC कितना है, 4X minus 36 degree, और angle AOC, जो हम लोग का angle AOC है, वो आपका हो जाएगा इसको बराबर कर देंगा 180 degree से, फिर हमारा 4X minus 36 degree plus 3X plus 20 degree equals to 180 degree, तो 7 is 6 equal to कितना हो जाएगा, 196 degree, X is equal to 28 degree, that's it, ठेक है, किलर है, आगे चले, next question हमारा 6, two lines A, B and C, D are intersect each other, देखो, यहाँ पर एक दूसरे को intersect किया, मनें काटा किया है, तो at O, O पे काटा है, तो if angle A, O, C equals to 50 degree and find angle A, O, D and angle B, O, D and B, O, C, जो angle A, O, D, B, O, D और B, O, C इसको निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, तो first of all देखो यहाँ पर, angle A, O, C हम लोग के पास कितना है, 50 है, और हम लोग के पास, देखो, angle A, O, C equals to angle B, O, D, अगर हमारा A, O, C का value 50 degree है, तो angle तुमारा B, तुमारा B, O, D, इसका value भी तो 50 होगा, एक दूसरे का विप्रित कौन है, angles, killer है, तो यहाँ 50 होगी है, लिख दिये, तो अब angle B, A, O, D, और angle A, O, D, angle B, O, C, दोनों को हम लोग क्या माल ली, X not माल ली, तो अब हम लोग देखते है, चारों का, जब हम लोग टोटल कितना आएगा, 360 आएगा, तो सब को angle A, O, C, plus angle A, O, D, plus angle B, O, D, plus angle B, O, C, equals to 360, जिसका value हम लोग लेट किये, उसको बैठा दिये, और जिसका value निकाले, उसका भी बैठा दिये, तो हम लोग जब solve करें, तो X is equal to कितना आजाएगा, 130 डिग्री, तो हमारा angle A, O, D, और angle B, O, C यह हमारा 130 डिग्री आएगा, that's it, तो चारो एंगल का valuation देख लो, और चारो को जब आप लोग एड करोगे, तो आपको कितना आएगा, 360 आएगा, that's it, ठीक है, next question देखते हम लोग, position नमर 7, it's a adjoining figure, three co-planners, lines A, B, C, D, E, F, intersect at a point O, यह थोड़ा एक लेबल ऊपर है, पहले value of X, Y, and Z, and T, यहाँ पर चार एंगल निकालना है, यह अभी तक का सबसे hardest sum है, figure देख लो, अच्छे से, ठीक है, Y है, Z, not A, T, not A, X, not A, 50, 90, that's it, A, B, C, D, E, F, that's it, तो हम लोग देखेंगे, यहाँ पर, if two lines are intersect, the vertically opposite angles are equals, तो हम लोग का angle B, O, D, और angle A, O, C, 90 डिग्री है, तो T is equal to हमरा कितना हो जागा, T भी हमारा 90 डिग्री होका, तो angle D, O, F, और angle C, O, E, तो ठीक है, angle B, O, F, angle, फिर हमारा आ जाता है, C, O, E, C, O, E, ठीक है, यह तो हमारा 50 डिग्री, तो Z is equal to हमरा 50 डिग्री, अब लोग जानते हैं कि angle A, O, C, plus angle C, O, E, angle B, O, E, is equal to हमरा 180 डिग्री, क्योंकि A, O, B, यहाँ पर straight line है, अगर आप लोग देखोंगे, A, O, B, हमारा एक straight line है, green वाला लाइन जो है, हमारा, सो, जब इसको सॉल्व करोंगे, तो 90 प्लस 50 प्लस Y is equal to 180, तो Y हमारा 40 डिग्री आ गया, एंगल B, O, E, plus एंगल A, O, F, is equal to 40 डिग्री, सो X is equal to 40 डिग्री, Y is equal to 40 डिग्री, Z is equal to 50 डिग्री, T is equal to 90 डिग्री, that's it, हमारा आ गया, next है, question number, question number 8, in the adjoining figure, three co-planar lines A, B, C, D, E, F, intersect data point O, find the value of X, and find the A, O, D, and angle C, O, E, angle A, O, E, देखिए, आपको दो line से ज्यादा कर intersect है, तो आपको copy में diagram draw करके, उसको तीन-चार बार practice करना हाओ, तब जाकर के आपका दिमाग में अच्छे से बैठेगा, इस इसको बता देखिए, if we know, two lines are intersect each other, then the vertically opposite angles are equal, same concept, यहाँ पे लगा, C, O, E, that's it, yellow, green, green, yellow, 5X0, 5X0 इसलिमाल है, क्योंकि यहाँ पे valuation दिया हुआ है, 5X0, ठीक है, उसके बाद angle A, O, D, angle B, O, C कितना है, 2X0, 2X0, opposite होगा एक दूसरे का, उसके बाद, angle A, O, E, equals to angle B, O, F, कितना है, 3X0, यहाँ उपर वाला के 3X0 है, तो इसका opposite कितना होगा है, 3X0, killer है, A, O, B, is the straight line we have, तो हम लोग तीनों को add करेंगे, तो कितना होगा, 180 होगा, angle A, O, E, plus angle C, O, E, angle B, O, C, 3X, 5X, 2X, is equal to 180 degree, उपर निकाला हुआ है, 10X is equal to 180, X is equal to 18 degree, जब इसका value बैठाएंगे, तो 36 degree, 90 degree, 54 degree आएगा, और यह तीनों को जब total करेंगे, तो हमारा 180 आएगा, देखे, that's it, खतम होगे, question number 9 देखते हैं, एक सेकेड, हलो, तो यहाँ पर question number 9 हम लोग देखेंगे, two adjacent angles on a straight line are in the ratio of 5 to 4, find the measure of each of these angles, तो हम लोग अगर इस angle को ना पेंगे, तो कैसे को तो हम लोग जो यहाँ पर ratio 5 to 4 है, हम लोग जानते हैं कि इस दोनों को हम लोग adjacent angle जो इसको X मा लिया, 5X और 4X हो गया दोनो, उसके बाद क्या होगा, 5 plus 4X equals to 180 कर दिये हम लोग, तो अगर हम लोग X को solve करेंगे, तो हमारे 20 degree आजएगे, that's it, so, substituting the value of X into adjacent angles, जो हम लोग 5X 4X मा रहे हैं, उसमें हम लोग X का value बढ़ाएंगे, तो X का value हमारे यहां पर कितना है, 20, तो हम लोग 5X में 20, 5 into 20 is equal to 100, 4X में हमारे X का value बढ़ा है, 4 into 20 is equal to 80, therefore the measure each of one of these angles is 100 degree and 80 degree, that's it, फिर हम लोग question number 10 में देखेंगे, if two straight line intersect each other in such a way that one of the angle form measure 90 degree, जो हम लोग स्टेट लाइन लेंगे तो एक दूसरे को intersect करता है, तो एक ऐसा way में करता है, जहां पर angle form होता है कितना 90 degree, so that each of remaining angles measure 90 degree, और जो हम लोग का remaining angle है वो कितना हो जागा 90 degree, left two straight lines AB and CD intersect each other, तो AB and CD क्या करें कि दूसरे को intersect करेंगा, और कहां पर point up है, तो angle कितना होगा, angle AOC is equal to 90 degree, जो हम लोग का angle AOC है वो हमारा 90 degree हो गया, फिर हमारा angle AOC equals to angle BOD, vertically opposite angles, ठीक है, तो angle BOD कितना है हमारा 90 degree, angle AOC and angle AOD form a linear pair, अब तो देख सकते हैं हम लोग का angle AOC है और angle AOD दोनों क्या है, तुम्हारा linear pair पर है, मैंने एक दूसरे के साथ में सीधा सीधी है, उसके बाद क्या है कि हम लोग जानते है कि 90 degree plus angle AOD is equal to 180 degree, angle AOD equals to 180 था, तो angle BOD का value कितना है 90 degree, तो 90 degree बठा है, plus angle AOD equals कर दिये इसको 180 के साथ में, तो लोग जो angle AOD हमारा आ जाएगा 180 minus 90 calculation करेंगा, तो हमारा AOD equals to 90 degree, इस आदा vertically opposite angle, यह क्या vertically opposite angle है, हमारा एंगल BOC equals to angle AOD, यह equal हो गया, फिर एंगल हमारा BOC is equal to 90 degree, so each of remaining angles is equal to 90 degree, तीनों क्या है 90, 90, 90 यह बस, हो गया, next है, यह बार इसको practice कर ले ना अच्छे से, two lines AB and CD intersect at a point O, एक point पर दोनों एक line को intersect किया है, उसके बाद के that angle BOC plus angle AOD equals to 280 degree, तो यह दोनों क्या है, दोनों का साम हो गया है, तुमारा 280 degree as shown in the figure, यह figure में show कर रहा, find all the four angles, यह चारों angle को निकालना है, तो पहले देखेंगे, from the figure, we know that angle AOD and angle BOC are vertically opposite angles, AOD and BOC हम लोगा क्या है, vertically opposite angle AOD equals to angle BOC, यह है, in the given that angle BOC plus angle AOD is equal to 280 degree, क्यों है 280 degree, देख सो, एक हमारा हो गया, तुमारा यहां पर दिया हुआ है, 280 degree हमारा question पर ही दिया हुआ है, क्या angle BOC plus angle AOD is equal to 280 degree, as shown and figure, यहां पर यहां पर यह वाला term को बटा है, अब हमारे क्या है, कि angle AOD plus angle AOD plus angle AOD, तो हमारा 282 हो गया, क्योंकि हम लोग जानते हैं, कि BOC equal होगा AOD के, angle B equals to angle A, next फिर आपका, तो angle AOC बराबर जब क्याल्क्लेस करेंगे, तो हम लोग यहां पर 180-140, हमारा 40 degree होगा, from the figure, we have angle AOC and BOD vertically opposite angle, so angle AOC equals to angle BOD equals to 40 degree, so therefore angle AOC is equal to 40 degree, angle BOC is equal to 140, angle AOD is equal to 140, angle BOD is equal to 40 degree, बस जिसका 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 हम लोग यहां पर बैठा दिये, उसका next question में 12, two lines A, B and C, D intersect each other at a point O such that angle AOC और यहां पर हम लोगा ratio बैठ गया, angle AOD, तो हमरा केतना होगा, 5 is to 7, find all angle, सारा angle से इसमें निकालना है, तो कैसे होगा, angle AOC is equal to 5K, और angle AOD हमारा 7K, क्योंकि यहां पर हम लोग क्या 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 माल लिए, यहां यहां यह भी माल सकते, कुछ ही माल सकते, यहां आप इसको सेम कॉंस्टेंट भी लिख सकते हो, तो एंगल AOC and angle AOD formal linear pair, तो हम लोग का AOC है, और AOD है, वो क्या करेगा, एक linear pair बनाएगा, एंगल AOC plus angle AOD, क्योंकि कितना होगा हम लोग का 180 होगा, तो 5K plus 7K is equal to 180, तो हमारे 12K is equal to 180, K is equal to 15 degree, एंगल AOC बराबर कितना जगा, देखो K का वेलवेशन होगा हम लोग 15 निकाले हैं, देखो यहां जितना भी चीज़े, पहले तो हम लोग लेट कर रहें किसी भी जिसके A, B, C, D, X, Y, Z, जो भी मान रहें, उसके बाद उसका वेलवेशन निकाल है, फिर उसमें पूट कर रहें, रेशियो पर, तो हमारा एंसर आ जा रहे है, सेम पॉंसेप्ट हम लोग यहां पर निकालेंगे, तो एंगल AOC हमारा 75 degree, एंगल AOD 105, एंगल BOD 75, इस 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 अ वर्टिकली अपोजिट एंगल, एंगल B OCA equals to AOD equals to 105 degree, तो हमारा क्या होजागा, भर्टिकली अपोजिट एंगल, फिर हमारा नेक्स्ट है, question, question number 30, in the given figure, three lines A, B, C, D, E, F intersect at a point O, such that, एंगल A, O, E is 35 degree, एंगल B, O, D 40 degree, मैं बार बार उता देना चाहता है, इस चीज को, कि जो भी data question में दिया हुआ है, उसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे, as compared to figure, find the measure of, angle A, O, C, angle B, O, F, angle C, O, F, angle DOE, तो कितना हो जाएगा, 35 degree, 40 degree, A, B, C, D, E, F, that's it, तो हमारा क्या हो, in the given figure, angle A, O, C, angle B, O, D, angle A, O, C, angle B, O, D, कितना हो जाएगा, opposite एक दूसरे का, उसके बाद, angle E, O, C, and C, O, F, form a linear pair, जो हम लोगा, E, O, C, and C, O, F, वो एक linear pair, तो क्या हो जाएगा, angle E, O, C, plus angle C, O, F, is equal to 180 degree, अब क्या है, कि हमारा C, O, F, को तो इसी छोड़ देंगे, लेकिन हमारा जो E, O, F है, यहाँ पे जो E, O, F है, इसका दो पार्ट बनेगा, पहला angle A, O, E, O, E, plus angle A, O, C, A, O, C, यह दोनों ले लिए, plus करके angle COF, तो हमारा पास AOE का valuation कितना है, 35 degree, AOE का valuation 35 degree, AOC का 40 degree, angle COF का वैसी उतर जागा 180, तो angle COF हमारा आ जागा, calculation करने के बाद 105 degree, angle DOE is equal to angle COF, क्योंकि दोनों एक दूसरे का opposite है, DOC, DOC, और angle EOF, COF, यह दोनों एक दूसरे का opposite हो जाएगा, यहां का जुआ है, कितना होगा हमारा answer 105 degree, vertically opposite angle, एक दूसरे का vertically opposite angle, horizontal नहीं है, यहां पर vertical है, question of 14 देखेंगे, इन दा गिबन फिगर, टू लाइन, A, B & C, G intersect at a point O, such that angle BOC is equal to 125 degree, find the value of X, Y, Z, थोड़ा एक step आगे, level 1 का math है, तो देखें, X, Y, Z है, लिगर दिया हुए हम लोग का, A, B, C, D, सबको देख लिए अच्छे से, लिगर में है, तो एंगल A, O, C, एंगल B, O, C, formal linear pair, तो हम लोग आखें, एंगल A, O, C, प्लस एंगल B, O, C, को जोड़ेंगा, तो हमारा 180 हुआ, A, O, C, को X, को X, N, O, C, को 125 degree, equals to 180 degree, X, N, O, C, is equal to 180 minus 125, तो हमारा 55 degree है, तिर हमारा आजएगा, एंगल B, O, D, equals to angle B, O, C, तो 125 degree, क्योंकि एक दूसरे का भी प्लिद होगा, यह जो भी कौन है, तो देख लेते हैं, एंगल A, O, D, हमारा, A, O, D, 125, तो एंगल A, O, C, कितना हो जागा, sorry, एंगल B, O, C, B, O, C, एक दूसरे का पोजिट, एंगल लिख देंगे हम लोग, तो वाइनोट हमारा 125 degree होगे, एंगल B, O, D, एक दूसरे का पोजिट है, उसके बाद B, O, D, equals to angle A, O, C, हमारा 55 degree हो गया, 55 यहाँ पर देख सकते है, X not का माइनस करके हम लो निकाले हैं, तो, फाइनली हमारा Z not 55 degree हो जाएगा, Z not 55 degree, उसके बाद क्या है, तो रिस्पेक्टिबली, X, Y, Z का मिली, 55, 125, 55, that's it, that is the answer, ठीक है, next time लोगे, question number 15, if two state lines intersect with each other, then prove that the ray opposite to the bisector of one, of the angle, so formed, bisect the vertically opposite angle, let us consider A, B, and C, D, as two lines intersecting at a point two, where O, E is the ray bisecting angle B, O, D, and O, F is the ray bisecting angle A, O, F, तो यहां पर देखो, E, R, F है और यहां पर A, B है, और यहां पर C, D है, point है, O, तो हम लोगे करेंगे, let A, B, and C, D, be the two lines intersecting at a point, and let the ray O, E bisect करता है, angle A, O, C को, now, draw a ray of O, F, in the opposite direction of O, E, O, F को हम लोग यहां पर draw करेंगे, picture को जहां से समयने कोसिस करेंगे, यहां पर बताया क्या जारा, तो हम लोगे यहां पर O, F है, ठीक है, O, F को direction क्या कर दिए, यहां पर O, E का direction पर देदी, अब उसका बात क्या हो जाएगा, यहां पर E, O, F, उसके बात क्या है, angle C, O, E, तो यहां figure मिली, understanding वहला concept है, और plus क्या है, थोड़ा harder है, तो इसको ठीक से समझेंगे, यहां पर ABCD को हम लोग टू लाइंस के साथ intersect कर दिये, पॉइंट होपे, हम लोग का ABCD, let the ray O, E, bisect angle A, O, C है, O, E, Now, draw a ray of O, F in the opposite direction of O, E, जो हम लोग का O, F है, वह opposite direction O, E का, जो बात अभी बता रहे है, सब से हम अभी agree कर रहे है, E, O, F is a straight line, हम लोग का E, O, F है, वह क्या हमारे straight line है, फिर हमारा क्या जगा angle C, O, E, equals to one, जो हम लोग का C, O, E, का जो valuation है, C, O, E, उसका valuation कितना हो गया, और angle A, A, O, E, इसका valuation 2, angle B, O, F का 3, angle D, O, F का 4, ऐसे करके, we know that the vertically opposite angles are equals, जो हम लोग का vertically, जो angles रहता है, वह opposite है, और equal है, हमारा angle 1 equals to angle 4, angle 2 is equal to angle 3, so angle 1 is equal to angle 2, को ले लिए, science O, E is the bisect angle A, O, C, and 4 is equal to 3, मने इसको ले लिए, 1 से 2 को, और 4 को 3 से ले लिए, और condition क्या लगाए, हम लोग O, E को bisect कर दिए, angle A, O, C के साथ में, hence the ray opposite to the bisector of one of the angles, so formed bisect the vertically opposite angle, that's it, तो यहाँ पर देखेंगे, एक proof देख लेंगे, तो उससे क्या होगा, हमारा और killer होगा, क्या बाता है तो कॉंप्लिमेंटरी का concept, कॉंप्लिमेंटरी कितना है, 90, सप्लिमेंटरी कितना है, 180, ठीक है, यह हमेशा दिमाह में डाल लाईएगा, जितना भी आप मैस बनाएंगे, सब में यह काम करेगा, एक universal formula है, include a right angle, right angle मतलब क्या होगा है, 90 degree के बात करना है, ठीक है, a, d, f, a, b, c, जो भी है, यहां पर देख लिए figure अच्छे से, प्रूफ करना है यहां पर, प्रूफ करना है, तो इसका methodology के हिसाब चलना पड़ेगा, तो प्रूफ, angle e, c, f is equal to 90 degree, let a, c, b, d not a straight line, and let angle a, c, d, and angle b, c, d, is a supplementary angle, a, c, d, or b, c, d, क्या है, supplementary angle है, then we have, angle a, c, d, is equal to, हमारे कितना होगा, x not माल लेंगे हम लोग, और b, c, d, ko 180 minus x not, क्योंकि देखो, हम लोग यहां पर पहला तो पहला है, यहां पर clear करज़े, supplementary angle, का मतलब हो गया हमारा, जो 180 है, अब हम जो angle माने x, उसको minus कर दीए, यहां पर यही concept है, 90% mass यहीं दम थोड़ दिया, उसके बात खली नियाम है, तो let c, e, b, c, d, and c, f, b, c, d, then we have, इसको थोड़ा practice कर लेना अच्छा से, angle a, c, e, c, d, equal to one by half, x not, अब क्या है, angle b, c, f, and angle f, c, d, to one by half, पहले तो x not को लेके बरकाम की कि हम लोग angle e, c, d, को माने कितना x not, और angle b, c, d, को कितना माने, 180 minus x not, तो यहां पर angle b, c, d, बठा है हम लोग, 180 minus x not, अब वहां पर one by half x not, उसके बात क्या है, angle e, c, d, plus f, c, d, दोनों को हम लोग क्या किये, दोनों को जोड दिये, उसके बात क्या आज है का, plus one by half x plus one by half 180 minus x, जब इसको तोड़ करके calculation करोगे, तो हमारा one by half into 180 degree angle e, c, तो 180 divided by two, 90 degree होगा, तो हमारा e, c, f, कितना के 90 degree, और हमको क्या prove करना था, कि right angle है, हमारा जो ECF है, देखो, प्रूब हो गिया, question पड़ो फीट से, prove that the bisector of two as and supplementary angle include a right angle, that's it, hence prove that, ECF is equal to 90 degree, thank you so much, जय ही जय भारत, please like subscribe and share my channel, how much you can, love you for all, thank you for your support.